लखनऊ में अब पीपीई किट जो है वो रीसाइकिल हो सकेगी। CSIR के जरिए इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी रिसर्च के अधीन एक ऐसी मशीन इजाद की गई है जिसके जरिए आप पीपीई किट और N95 मास्क एक दो बार नहीं बल्कि 20 बार रीसाइकिल कर सकते हैं। इस मशीन की कीमत सिर्फ 12 लाख रुपए बताई जा रही है। इस तकनीक को न सिर्फ एम्स जोधपुर ने बल्कि लखनऊ के सबसे बड़े मेडिकल संस्थान सीजीपीजीआई ने मान्यता भी दे दी है। सीएम योगी आदित्यनाथ भी इस तकनीक की तारीफ कर चुके हैं। अब जल्द ही इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल देश भर में किया जा सकेगा।
अभी तक जितने भी डॉक्टर थे वो पीपीई किट्स को एक बार पहनते थे और उसके बाद उसे फेंक दिया जाता था, लेकिन अब ऐसा संभव नहीं होगा। अब एक पीपीई किट 12 बार पहनी जा सकेगी। इसके रीसाइकिल करने के लिए एक मशीन का इजाद किया गया है जिसमें आप पीपीई किट्स डालते हैं, उसके बाद रीसाइकिल हो जाएगा और रीसाइकिल होने के बाद एक बार फिर से उसको पहन सकेंगे। ये मशीन कैसे काम करेगी और आखिरकार ये कैसे सरकार का राजस्व बचाएगी, उस सब विषयों में बात करने के लिए हमारे साथ मुकुल चैटर्जी जी हैं, उनसे बात करते हैं। मुकुल जी, मशीन का नाम क्या है और ये कैसे यूज होती है?
सर, मशीन का नाम है ऑप्टिमेजर। हमारी 2016 में इसको पेटेंट हमने फाइल करके इसको कमर्शलाइज किया था। CSIR IITR से सारी वैलिडेशंस हैं, S G P G I, Bharat Serums, N I V, National Institute of Virology, Haffkine Institute, Bharat में जितनी बड़ी बड़ी इंस्टीट्यूट्स हैं, एम्स जोधपुर, एम्स न्यू दिल्ली, हमने हर जगह से टेस्ट रिपोर्ट कराई है। कस्टमर की सेटिस्फैक्शन के लिए हमारे पास सारे टेस्ट रिपोर्ट्स हैं कि मशीन फुली सेफ है, सारे बैक्टीरिया, सारे वायरस, सारे स्पोर्स, हर टाइप के बैक्टीरिया को ये किल करती है। एक एफिकेसी तक नहीं, टेन लॉग टेन एफिकेसी तक, जो एफिकेसी का मतलब है कि ये सबसे ज़्यादा बार बैक्टीरिया को किल कर सकती है।
अरे मुकुल जी, जब भी अभी को-, कोरोना पॉजिटिव के पास अगर कोई, अ, डॉक्टर जाता है या मेडिकल स्टाफ जाता है तो पीपीई किट पहन के जाता है, उसके बाद उसे फेंकना पड़ता है। लेकिन क्या इस मशीन से अब ऐसा हो सकेगा कि उसको कई बार पहना जा सकेगा कि जो क्योंकि उसमें वायरस रहते हैं, तो कैसे अगर पहन सकते हैं तो वो कैसे इसमें रिसाइकिल होगी, अगर वो बताएं आप।
बिल्कुल जी, देखिए, ये मशीन का हमारा ट्रीटमेंट चेम्बर है, हम इसे ट्रीटमेंट चेम्बर कहते हैं, हम इसे ट्रीटमेंट चेम्बर कहते हैं। इसमें अभी केवल पाँच पीपीई किट हैं। ऐसे एक बार में इस मशीन में दस से बारह पीपीई किट जा सकते हैं और हम उन्हें दस बार रीयूज़ कर सकते हैं। और ये एक रेडिएशन बेस्ड प्रोसेस है, माइक्रोवेव रेडिएशन बेस्ड प्रोसेस, जिसमें कि हम इस तरह पीपीई किट डाल के और मात्र पंद्रह मिनट के टाइम में हम इस पीपीई किट को दोबारा रीयूज़ करने के लिए ये रेडी हो जाएगा। मात्र पंद्रह मिनट में आपके बारह पीपीई किट दोबारा आपके रीयूज़ के लिए रेडी हो जाएगा।
यानी कि अगर अब आपको पीपीई किट्स बार बार यूज़ करनी है, क्योंकि कॉस्टली पीपीई किट्स होती है, जो प्राइवेट हॉस्पिटल होते हैं वो पीपीई किट के नाम पर ही काफ़ी जो इलाज का जो कीमत होती है वो बढ़ चुकी है। इसी के चलते ये एक ऐसी मशीन इजाद की गई है कि अब आप पीपीई किट्स को एक बार नहीं दस बार तो कम से कम प्रयोग कर सकते हैं, वो भी इस मशीन के द्वारा कि इस मशीन में आपने रिसाइकिल किया और एक बार फिर से पहन लिया। लखनऊ से कैमरा पर्सन अमित साहनी के साथ गगन मिश्रा, R9TV, UTTAR PRADESH.